हाँ तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम Tapi Fruit Processing के ipo के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि इस ipo के अंदर आपको कितना लिस्टिंग गेन हो सकता है और आपको इस ipo में अप्लाई करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि ये कंपनी क्या काम करती है। तो देखिए, ये जो कंपनी है ये जेली बेस्ड फ्रूट प्रोडक्ट बनाने का ये कंपनी काम करती है। जैसे कि अगर आप देखोगे कैंडीड हो, क्रिस्टलाइज्ड हो, जो ग्लेज्ड फ्रूट्स होते हैं और जो फ्रूट की जो जेलीज होती है, जैम्स होता है, यानी कि फ्रूट से रिलेटेड जो भी आइटम बन सकती है वो चीज़ें ये कंपनी बनाने का काम करती है। देखिए, जो कंपनी है 1999 में कंपनी स्टार्ट हो गई थी। अगर हम इनके फाउंडर की अगर हम बात करेंगे तो घनश्याम लुखी जी ये कंपनी के फाउंडर है। और पहले प्रोप्राइटरशिप यानी कि पहले काफ़ी लो लेवल से बिजनेस स्टार्ट हुआ था। पहले ये कंपनी कंपनी नहीं थी, पहले प्रोप्राइटरशिप से ये कंपनी स्टार्ट हुई है। यानी कि यहाँ पे घनश्याम जो लुखी जी है, जब इन्होंने कंपनी स्टार्ट की थी तो ये पहले अकेले काम करते थे। उसके बाद अगर हम देखेंगे तो कंपनी जितने भी कंपनी के प्रोडक्ट्स है वो कंपनी खुद बनाने का काम करती है। पीपोदरा विलेज जो कि सूरत गुजरात के पास में है, तो वहाँ पे कंपनी अपने सारे प्रोडक्ट बनाती है। और अगर हम कंपनी के प्रोडक्ट के सर्टिफिकेशन की अगर हम बात करेंगे तो ISO जो ISO certified है वहाँ से कंपनी के प्रोडक्ट सर्टिफाइड भी है। जो कि फूड सेफ्टी और स्टैंडर्ड्स की भी अगर हम बात करेंगे तो वो भी यहाँ पे कंपनी के सर्टिफिकेशन हमें यहाँ पे कंपनी के नजर आते हैं। अब अगर हम कंपनी के प्रोडक्ट की अगर हम बात करेंगे तो अराउंड 28 स्टेट के अंदर यहाँ पे कंपनी के प्रोडक्ट्स अवेलेबल है, जिसके अंदर यूनियन टेरिटरी भी इंक्लूडेड है। और अगर हम इनके नेटवर्क की अगर हम बात करेंगे तो 60 से भी ज़्यादा इनके सुपर स्टॉकिस्ट हमें यहाँ पे कंपनी के नजर आते हैं। तो देखिए, एक अच्छा खासा पैन इंडिया नेटवर्क है और जिस तरीके से ग्रोथ अभी देखने को मिल रही है, लेकिन खास करके अगर आप देखोगे ये जो फ्रूट सिरप, फ्रूट जैम वाला ये जो मार्केट है, यहाँ पे ऑर्गेनाइज्ड वे में जो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं उनका मार्केट शेयर यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा है। ऐसे छोटे लेवल पे अगर कंपनी को अच्छे से ग्रो करना है तो वहाँ पे डेफिनेटली एक अच्छी खासी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी लगेगी। तो ये आपके कस्टमर को, यानी कि जो कस्टमर्स हैं उनको आपके प्रोडक्ट के बारे में पता चलेगा और वो आपके कस्टमर को टच करेगा, यानी कि आपके प्रोडक्ट को टच करेगा। लेकिन देखिए, वो मार्केटिंग एक्सपेंस के लिए डेफिनेटली आपके पास में 20-25 करोड़ रुपए होने चाहिए अगर आपको एक अच्छा मार्केट वहाँ पे टारगेट करना है तो। अब अगर हम कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ के बारे में अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे कंपनी का ऐसा मानना है कि वो जो बहुत कम जो फ्रूट वाले प्लेयर्स के अंदर हमें नजर आते हैं तो उसके अंदर कंपनी हमें यहाँ पे नजर आती है। देखिए, ये बात तो सही है कि यहाँ पे बहुत कम प्लेयर्स आपको सिर्फ सर्टिफाइड मतलब एकदम फोकस जाके Fruit Processing वाले बिजनेस के अंदर आपको बहुत कम प्लेयर्स नजर आएंगे। लेकिन फ्रूट जैम के अंदर हमें बहुत ज़्यादा जो कंपनीज है, खास करके अगर आप देखोगे किसान, ये जो कंपनी है इसका फ्रूट जैम काफ़ी ज़्यादा चलता है, तो एक वो बहुत बड़ा कॉम्पिटिशन हमें यहाँ पे नजर आता है। लेकिन देखिए, ये कंपनी काफ़ी छोटे लेवल पे काम कर रही है, तो अभी कंपनी का प्रॉफिट 1 करोड़ के लगभग भी नहीं है। तो अगर कंपनी सिर्फ थोड़ा सा, यानी कि अगर 2-3 एरियाज भी अगर कंपनी कवर करती है, अच्छे से वहाँ पे ग्रो करने की कोशिश करती है, और अगर कंपनी 1 करोड़ के प्रॉफिट को भी अगर 2 करोड़ करती है तो वहाँ पे 100% की ग्रोथ होती है और वहाँ पे आपके जो पैसे वो वहाँ पे डबल हो सकते हैं। तो आपको वो वे में यहाँ पे सोचना चाहिए।
बाकी डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क अभी देखा जाए तो कंपनी ने अच्छा यहाँ पे कर रखा है। और अगर हम यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी की अगर हम बात करेंगे तो कंपनी खुद यहाँ पे मैन्युफैक्चर करती है और जो फूड सेफ्टी के प्रोसीडर्स है उसे यहाँ पे माइंड में रख के कंपनी अपने प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करती है। और अगर आप देखोगे ऐसा नहीं है कि सिर्फ फ्रूट जैम ही ये कंपनी बनाती है, फ्रूट से रिलेटेड जो जेलीड प्रोडक्ट्स होते हैं, जो ग्लेज्ड फ्रूट्स होते हैं, वो भी ये कंपनी काम करने का, वो भी बनाने का ये कंपनी काम करती है। और अगर हम प्रमोटर्स की बात करेंगे तो प्रमोटर्स यहाँ पे एक्सपीरियंस है, तो देखिए अगर आप देखोगे मोर देन 20 ईयर्स का इनको यहाँ पे एक्सपीरियंस है, तो डेफिनेटली उनको पता होगा कि कब किसकी डिमांड ज़्यादा है, यानी कि कब कौन सी चीज़ आपको ज़्यादा मैन्युफैक्चर करनी है और कब कौन सी चीज़ आपको कम मैन्युफैक्चर करनी है, तो मेरे ख्याल से उनको अच्छे से पता होगा। अब अगर हम यहाँ पे ऑब्जेक्टिव की अगर हम बात करेंगे तो यानी कि ये ipo से जो कंपनी को पैसा मिलने वाला है उसे कंपनी कैसे यूटिलाइज करने वाली है, तो नॉर्मल जो वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट है उसे फुलफिल करने के लिए यहाँ पे कंपनी का ipo आ रहा है और थोड़ी बहुत जो कंपनी की बोरोइंग है उसे कंपनी रीपे करने वाली है। अब यहाँ पर अगर हम कंपनी के प्रमोटर्स के बारे में हमने ऑलरेडी बात कर ली है, घनश्याम लालजी भाई ये कंपनी के प्रमोटर्स है और अशोक कुमार लालजी भाई हमें कंपनी के प्रमोटर्स नजर आते हैं। तो देखिए यहाँ पर 2020 में कंपनी के टोटल एसेट्स 5.89 करोड़ पे थे और अभी अब ये नंबर हमें 8.02 करोड़ पे नजर आता है। और अगर हम देखेंगे 11 करोड़, 13 करोड़ और यहाँ पे 15 करोड़ के लगभग का रेवेन्यू यहाँ पे कंपनी का हो गया है। यहाँ पे कंपनी को 86 लाख रुपीस का लॉस हुआ था, 86 लाख नहीं है ये 86,000 रुपीस है। उसके बाद में 10 लाख रुपए का प्रॉफिट कंपनी को हुआ था और उसके बाद में 15 लाख रुपए का प्रॉफिट यहाँ पे कंपनी को हुआ है। तो देखिए सिर्फ 15 लाख रुपए के लगभग का नेट प्रॉफिट हमें कंपनी का नजर आता है। तो यही मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा था, अगर धीरे धीरे ये कंपनी ग्रो होती है और वहाँ पे डेफिनेटली अगर 1 करोड़ के नंबर भी अगर कंपनी के आ जाते हैं तो वहाँ पे डेफिनेटली 5 से 6 गुना आपका पैसा हो सकता है। अब अगर हम यहाँ पे ipo डिटेल्स के बारे में अगर हम बात करेंगे तो देखिए 12 सितंबर को ये ipo ओपन होने वाला है और 14 सितंबर को ये ipo हमें क्लोज होता हुआ नजर आएगा। 48 रुपीज पर शेयर पे यहाँ पे ये कंपनी शेयर दे रही है और 3000 शेयर्स का हमें यहाँ पे लॉट नजर आता है, यानी कि एक लॉट को अप्लाई करने के लिए हमें 1,44,000 रुपीज लगेंगे। अगर हम इशू साइज की बात करेंगे तो 5 करोड़ 21 लाख रुपए का हमें ये ipo नजर आता है। इसमें से 50% का रिटेल कोटा है और 50% का HNI Kota है, यानी कि लगभग अगर आप देखोगे 2 करोड़ 60 लाख रुपीज के लगभग का हमें यहाँ पे रिटेल कोटा नजर आता है। तो कि अगर आप देखोगे काफी छोटा ये नंबर है। अगर आप देखोगे सिर्फ नॉर्मल अगर सिर्फ 100 लोग अगर इस ipo में अप्लाई करेंगे, 100-150 लोग, तो ये ipo टोटली सब्सक्राइब हमें होता हुआ नजर आएगा। मैं रिटेल कैटेगरी की बात करूं, बाकी ओवरऑल अगर आप देखोगे तो हार्डली यहाँ पे 500 से 550 एप्लीकेशन हमें कंपनी की नजर आती है। तो देखिए यहाँ पे रिटेल कैटेगरी के अंदर आप सिर्फ एक लॉट के लिए अप्लाई कर सकते हो, जो कि यहाँ पे मैक्सिमम जो लिमिट रहती है रिटेल कैटेगरी के अंदर वो 2 लाख की रहती है। तो यहाँ पर अगर आप 2 लॉट लगाने जाओगे तो 2,88,000 रुपीज वो हो जाएगा। तो अगर आपको एक लॉट से ज़्यादा की एप्लीकेशन अगर आपको लगानी है तो आपको HNI Kota में एप्लीकेशन लगानी पड़ेगी। तो देखिए मेरे ख्याल से एज अ होल ये बिजनेस मॉडल काफ़ी अच्छा नजर आता है। जिस तरीके से इंडिया में कंजम्पशन की डिमांड बढ़ती जा रही है तो वहाँ पे डेफिनेटली जिस जिस एरियाज में ये जो ऑर्गेनाइज्ड प्लेयर्स है ये जहाँ पे नहीं है तो वहाँ पे कंपनी कॉन्सेंट्रेट करके अपने आप को ग्रो करने की कोशिश कर सकती है। तो मेरे ख्याल से ipo की जो साइज है वो भी काफ़ी छोटी है और जिस तरीके की फिनोमिनल लिक्विडिटी अभी मार्केट में अवेलेबल है। तो मेरे ख्याल से तो डेफिनेटली आपने इस ipo में अप्लाई करना चाहिए। मुझे लगता है कि यहाँ पे इतना छोटा ipo तो अराउंड 20-25% की लिस्टिंग एंड आराम से यहाँ पे मिलते हुए नजर आएंगे, यानी कि लगभग मुझे लगता है कि पर लॉट पे 30-35 हज़ार रुपये के ऊपर की लिस्टिंग हमें यहाँ पे होती हुई नजर आएगी। उस पॉइंट ऑफ व्यू से मेरे ख्याल से तो यहाँ पे डेफिनेटली आपने अप्लाई करना चाहिए। और long term point of view से भी अगर आपका रिस्क प्रोफाइल हाई है तो मेरे ख्याल से आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि Tapi Fruit Processing के ipo के बारे में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.